गुड मॉर्निंग प्यारे विदार्थियों अमारा अध्याय यह फर्स चल रहा है और जितना भी आपको पढ़ाया जा चुका है पिछे वाले जो अपने इस अध्याय के अंतरगते वो आप साथ साथ में क्या है उसका दोहरान करते रहें ताकि अपनी साथ साथ में तयारी चलती रहेगी क्यों जैसे सलेबस है वो बढ़ता जाएगा वैसे वैसे क्या है अपने चेप्टरे बढ़ेंगे जैसे क्या है आपके तयारी भी क्या है साथ में गर होती रहे तो आपको क्या है कि परिक्षा जबाई की आपको टेस्ट जब आपके हुनगे तो आपको सम्शा वह सामना नहीं करना पड़ीगा और सत जाधन से अपने क्या है लगाता अगर अधिन करते हैं तो हमें अच्छी सफलता मिलती है अच्छी अंक हमारे प्राप्त ओते हैं तो आज हम इसके बारे में जो अपने पार्ट है राजनती सिद्धान्त इसके बारे में आगे चरजा करेंगे। बात आती हम सबसे पहले अज पहले जो विंदु है वो है अपने राजनती सिद्धान्त हमें पढ़ने क्यों चाहिए। जो राजनतिक सिदान्त है, इसकी जानकरी हमें क्यों होनी चाहिए, क्यों हमें इन सिदान्तों को पढ़ते हैं, क्यों इनका मध्यन करते हैं, हमारे किस प्रकार से ये सयोग करते हैं, इनकी जानकरी हमारे लिए क्यों आवश्यक है, इनकी जानकरी भाव में क्या इस्तती होती है और इनकी जानकरी होने पे, हमारे जीवन पे, हमारे इस्ततियों पे किस प्रगार का प्रभाव पड़ता है इसके बारे में चल्चा करेंगे सबसे पहले बार आती है हमारे अपने राजनती के आदर्स प्रतेक वेक्ति के क्या है कुछ अपने सिधानते कुछ अपने नियम और कुछ अपना तरग वितर्ग होता है तो जैसे समानता है सवतुनतरता है न्याय है तो इसके सम्वन्द में क्या है कि सभी वेक्तियों की धारना एक जैसे नहीं होती, सभी वेक्तियों विचार एक जैसे नहीं होते, सभी धारना है वो एक दूसरे वेक्ति से क्या है कुछ ने कुछ किसी ने किसी तरीके से बिन होती है, तो अपने बिन विचारों को क्या है कि पिशारों के प्रस्तूत करना आवश्यक होता है। और दूसरों के जो तरख वी तरख है उनको सुनना भी आवश्यक होता है। क्योंकि जो घ्यान का अपार भंदार है हो हमारे साइस कि है हमार Appapp के जो लोग रहते हैं जो व्यक्ति रहते हैं उनकी बातों को सुनना समझना भी आवशेक है, उससे क्या होगा, कि हमारे जो तरक वी तरकी सक्ति है, वो हमारे तरक वी तरकी सक्ति क्या हो जाएगी, बढ़ जाएगी, हमें ज्यान क्या है, ज्यादा प्राप्त होगा, बात आती है, क्या हमें राजनतिक सिदान्तों के अध पढ़ेगा इसके बारे में आगे हम चर्चा करेंगे किस प्रकार रांतिक सिदानते हो हमारे जीवन के लिए आवश्यक है किस प्रकार से हमारे जीवन में वो आगे मारे दर्सके रूप में कार्य करते हैं बाल आती है कि रांतिक सिदानते क्या है और रांतिक सिदानते किन लो पर पहुँचाते हैं लोगों को इनकी देते हैं तो बारति यह राजनेताओं की नौकर सहाओं की यानि करमचारियों सरकारियों की अध्यापकों की वकीलों की पत्रकार хотел के लिए क्या राहनती Olivia सिदान्त है क्या इन वकीलों के लिए अध्यापकों के लिए या समाजी जो अन्य लोग है उनके लिए आवश्यक है या साथ में क्या है जो नोकरसा है जो अन्य अपने वकील है क्या इने के लिए जो रांतिक सिदान्त हो बने वे हैं जैसे अध्यापक है वो रांतिक सिदान् प्रति एक चैत्र के अलग लग व्यक्ति हमारे सामने आए प्रति एक व्यक्ति है विभिन चैत्रों से जुड़ा हुआ है और विभिन मुद्धों पर विश्यों पर जानकारी परमुक रूप से रखता है क्यों जितनी जानकरी वो रखे का उतनी अधिक वो जानकरी दे पाएगा, जितना उसको ज्यान होगा, उतनी उसके अधिकारों की सुरक्षय होगी, बाद आते हैं आगे आजादी या समानता का आर्थ है जानने से क्या होगा, आजादी का मतलब होता है सोतन दर्दा से, समानत जुड़ी हुई है और हमेश का ज्यान होना प्रयाप्ते आवश्यक है बाल आती है सभी के लिए राजनतिक सिदान्त आवश्यक है चोटा बच्चा हो चोटा बड़ा बच्चा हो चोटी महिला हो चोटी पुरुस हो किसी भी चाती धरम को सभी के लिए तो राजनतिक सिदान् स्मानता, स्वतंदरता, न्याई, धर्ण विर्पिक्स्ता, इन सभी सित्हाँ वग्यान है प्रस पर होना आवश्यक है, कि इनके ज्ञान के अभाव में क्या है, कि उसके आज‟ास जो हो रहा है का जीवन यहे उसका ग्यान नहीं रहे गा, और ये अच्छा व्यक्ति तो ये समाज में सामने, निग्घर के सामने आएगा, बाल आती है चात्रों के लिए भविश्य की आउशक्ता, जो इरानतिक सिदान्त है, कि बच्चे के लिए भविश्य में किस प्रकार मारेक दसन करते हैं, किस प्रकार उसका जीवन है, वो इरान तो अज्यान हो जाता है, तो इसके ज्यान से व्यक्ति का जीवन है, वो विविविन प्रकार से नए रूप लेता है, नए आयाम लेता है, तो उससे क्या होता है, कि वो राजनेता, नोकरसा है, अध्यापक, वकील, जजज, पत्रकार, कारेकरता, जिस छेतर पे, जिस व्यक चेश रूप से पकड मजबूत नहीं कर पाएगा और जितनी उसको जानकारी होगी उस छत्र के बारे में उतना ही क्या होगा कि वो हर छोटी-वचोटी बारिक से बारिक चीजों को समझ पाएगा और समझने कान क्या है उस चीज का समास से समझ जो कारी है वो करवा पाएगा बाल आती है हम सभी विश्य क्यों पढ़ते हैं एक बच्चा है वो कक्षा में क्या सिर्फ एक ही विश्य पढ़ता है या अन्येक विश्य पढ़ता है तो हम समाने देखने को मिलता है कि एक बच्चा क्या है कि वो जो विश्य पढ़ाय जारें उसको च्यार विश्य हो च्यार विश्यों, वो सभी विश्यों को पढ़ता है, क्या सभी विश्य पढ़ने उसके लिए आविश्यक है, तो विश्य पढ़ रहा है, क्या उसे कुछ विश्य नहीं पढ़ने चाहिए, क्या उसे सभी विश्य पढ़ने चाहिए, या कि एक ही विश्य पढ़ना चाहिए, तो उस उसके भविशे में क्या है कि उसके लिए उसके लाब मिले या नहीं मिले ज्यान होना प्रयागत उसके लिए आवशेक माना गया है बाल आती है सभी अध्यापके इंजनियर गणितिक ये नहीं बनेंगे जो पढ़ने वाले बच्चे हैं पढ़ने विदार्ति हैं क्या वो अलगलग छेत्र में सब भी छेत्रों को एक सत कालि कर पाईंगे वो करेंगे तो एक छेत्र में लेकिन क्या कर रहे हैं वॉर्तामान समय की आउशक्ता यह है कि द्रद्यीक व्यक्ति को पड़देक बसëlे को हर छेत्र में लुच्छ को तो बाहरा आती है, अध्यापक ए इंज़निर और गरितिक ए यह एक बच्चा है, वह सभी विशह को पढ़ने के बा वजूद भी क्या है, एक इख्चेतर में अपने कार्यarenthिक्ट पाईगा पालती हैं मुणियादी ज्यान सब के लिए उप्योगी बुनियादी ज्यान जो सामान ज्यान है वो सभी के लिए आफश्य है क्योंकि उनके अभाव में क्या है कि वियक्ति की वो थिए कि अरति सांस्कर्टिक समंदी हो जो धार्मिक समंदी हो किसी परकार का हो व्यक्ति को हर छेतर में प्रयाप्त ग्यान होना आवशिक बताया गया है बारती है सभी को मत देने का अधिकार देश में रहने वाले प्रतेग व्यक्ति को क्या है कि अपना अमुले वोट है उसका देने का अधिकार होता है अब ये अमुल्य वोट कौन दे पाएगा वहे व्यक्ति दे पाएगा चो वहेशक हो गया है वहेशक होने के बाद में अपने मतदान का उपयोगे कर सकता है और मतदान का उपयोग किसा दारपे करता है बहुत सारी पार्टियों के उम्मीदवार खड़े होते हैं वोट किसको उनको समान रूप से समान अधिकार मिले हुए हैं, जो एक व्यक्ति को अधिकार मिले हुए हैं, वो दूसरे व्यक्ति को मिले हुए हैं, क्यों वो एक इस देश में रह रहे हैं, निवास कर रहे हैं, बाहती है, सभी विश्यों का प्रियाप्त ग्यान होना अवश्यक, यानि प्रतैक व्यक्ति को जो अलग अलग विशिय है, अलग अलग जो सब्जेक्ट है, अलग जो छेटर है, उनका प्रयाप्त ज्यान हुना आविश्यक है, क्यों प्रयाप्त ज्यान क्या दहर पर क्या है? कि वो आपस में एक दूसुर्य समाद स्थापurrection कर पाएगा, समाज में पहुंचा पाये श्यम्त का विकास करपाएंगे शोटी सुदाण के रूप बात करते हैं परिवार और उसके पास रहता है येखित तो पास में परिखा परिवार है वह उन्हें परिवार को क्या है सैयोग करेंगा मदददàng विदाले जाने we Dala पहुंचाने में शिक्षा से जोड़ने के लिए इस प्रकार से क्या है जिस चितर का में ज्यान होगा उस चितर में विकास्त प्रकारी कर पाएंगे दूसरों का सयोग कर पाएंगे अपना ज्यान उससे बढ़ता है 12 हमारी तरक सकती विचारों दुनिया को विश्टित हो देत बात्चित तरीके से बात्चित कर दो आवश्यकि या किसी भी चीज के लिए बात्चित समय मेरे क SPD tua गट्वाइब की तो में हमें कि चुनाओं में खड़े होते हैं या कुछ सब्सक्राइब और उसमें भी क्या है, कि हमारी ग्यान है, हमारा जो knowledge है यह काम आता है. बाल आती है main zone या मतदान पर अपनी राहे देना ऑप उसव्यक्तिती करवाता बाहिए जिसको मतदान जक्रम 것이 मेंरते चेतर में उसको ज्यान होता है ज्यान होने कान किया है जो भी क्यूशन किया आता है उसका वह सटीक और सही उत्तर दे पाता है बाल आती है जानकारी के अभाव में परभावी नहीं यानि किसी व्यक्ति को मान लोग की स्वास्ते समधित क्यूशन पूछे गए लेकिन स्वास् कही है उसका कोई महत्व नहीं निकलेगा उसका जो परवाई व्यक्तित्व है वो एकदम कमजोड दिखाई देगा निम दिखाई देगा बात आती है विचार सीले परिपक्य होना आवश्य है विचार सील यानि व्यक्तिक को जो विश्य है उसके सामने जो समझे उपस्तित है जो वो देखता है, सोचता है, उसके बारे में विचार करना, स्मिर करना उसके लिए आवशक है, क्योंकि परिपक्य होना आवशक है, परिपक्य है नहीं किसी विचारों के बारे में, किसी चीज की जानकारी के बारे में, वो जो विचार प्रस्तुत कर रहा है, जो बात कर रह बात करते हैं नागरिकों की रूप में किसी कारेकरम के स्ट्रोपा होना यह जब कहीं पर कोई कारेकरम चल रहा होता है और विक्ति उस कारेकरम को सुनने वाला होता है उसका स्ट्रोपा होता है तो उसके उपर जो कारेकरम चल रहा है उसके जो विचार है उसका इफेक्ट पड़ता है तो एक स्ट्रोपा की रूप में भी क्या है विक्ति को एक अच्छा स्ट्रोपा होना एक अच्छा सर्वन कार कर ने हुना भूत आव Ama Yourhait गीट वर्ले कि हार करने वाले इत ну कलाकार है जो गीट का गायन कर रहा है उसकी जो सुर्की पर्व की सुनने वाले व्यक्ति होते हैं वह उसके अनवविक परस्वत करता है तो उसकी कमियां है यह उसमें बाद में किस प्रकार गीत के आउश्कता है तो हम बताय करते हैं कि बाद में हमें किस परकार गीत क्या आवश्यक्ता है, किस परकार के संबोधन क्या आवश्यक्ता है, किस परकार का भास्वन है हम सुनना चाते हैं, किस परकार कविताइं सुनने चाते हैं, किस परकार विचार सुनना चाते हैं, यह जो सुनता है, स्रोत बात यह है कि जो जनता है जो सोता है वो सुनना क्या चाहते हैं क्या वो उमीद करते हैं उससे किस परकार के सुर्त आल की आवशकता है किस परकार के वो जो आप गायन कर रहे हो किस परकार गायन की वो मांग कर रहे हैं तो एक व्यक्ति को सामने वाले जो चाहते हैं सामने वा कांग साइए उनको जानना भी क्या एक संगेतकार के लिए एक व्यक्ति के लिए आवशिक बताया गया है बलती है सिख्षित वर जागरुग भी राजनती का जानकार यानी राजनती का जानकार व्यक्ति क्यान होगा जो व्यक्ति सिख्षित होगा जो पड़ा लिखा होगा सा प्रतेक व्यक्ति के जिवन में प्रतेक व्यक्ति के साथ किसी दर्म को छोटा या बड़ा नहीं समझा जाए सभी धर्म को समान समझा जाए इस पर भी क्या है कि व्यक्ति के जिवन मेहत्व पुण ये युगदान रहता है बात करते हैं परिवार में परिवार में विधाले में व्योसाई केंद्रों में हमने देखा है कि व्यक्तियों को ऐसा मानता का सामना करना पड़ता है बात करते हैं परिवार में परिवार में जो ऐसा मानता होती है परमुरुप से लिंग की आधार पर होती है पुरुस यानि महिला की आधार पर उनके कारियों की आधार पर उनके बोलचाल की आधार पर उनके पहनावे की आधार पर उनके जो सेंस करतियों की आधार पर तो ये भेदवा परमुरुप से देखने को मिलते हैं बालाती है विदाले की विदाले में क्या है कि जो अच्छे विदार्ती होते हैं उनको क्या अवसर अधिक मिलते हैं जब कि जो कमजोर विदार्ती है पिछले विदार्ती है उनको अवसर नहीं मिलते हैं तो इस प्रकार के विदाले में विदाले में क्या हां में हां नहीं मिलाता या उसकी क्या चापलूस ही नहीं करता तो क्या है कि एसा व्यवसाई कंद्रों में भी क्या है कि भेदभाव देखने को मिलता है बाती है हम श्यूम भी लोगों की प्रति एह समान था हम श्यूम भी क्या करते हैं जो हमारे बराबर के हैं हमारे धरम के उनको तो हम समान समझते हैं तो जो हमारे धरम के नहीं है जो हमसे क्या है कि निम स्रिनी की है वो हम उनके फाद क्या करते हैं भेदवाव करते हैं तो हमें क्या है उस भेदवाव को नहीं करना हमें सब को अपने समान समझना है और हम सब जब अपने आपको एक जैसा समझेंग हम में किसी उस पीडा का अनौव होता है जो पीडा दूसरों के उपर बीचती है Ohio करने के बाद में क्या है कि हमें उस वास्तृव्युकता का पता चलता है ताकि हम उस वास्तौटा को बाद में होता है वर्ण के अधार पे होता है लिंक के अधार पे होता है तो यह बेदो समाजे पर रूप से पाए जाते हैं बारती है समाधान होने पर हिंसक रांती उचित कई बार क्या होता है कि हमारे जो समिश्य है उसका जब उच्छी समय पर निधर्ण नहीं हो पाता समाधा नहीं हो जाती है हम क्या है कि एक प्रकार से हमें विशेस अधिकार में ले हुए हैं विशेस अधिकार का मतलब हो गया कि सब प्रकार की सुविधाओं से सब प्रकार की आउश्यक्ताओं से हम संपन हैं तो हमारा भी करता भी बनता है कि हम किसी के साथ भेदवाव नहीं करें जैसे ह अपने लिवार्ट कोुँगी। जब हमारे साथ ऐसा मांने साथ होती है, भेदब साक हुसे हमें, जब पासथ को 궁 whistle है। गश्ऑल काά में रूकर करते हैं। तो हमें क्या है उनको निम्द नहीं समझना चीए, वो भी क्या है हमारे तरह मनुष्य है, मनुष्य होने कान क्या है कि उनको भी समान क्या आउशकता होती है, उनको भी क्या है कि अन्यकारियों क्या आउशकता होती है, उनको रिस्पेक्ट क्या आउशकता होती है, तो हमें क् के समाज में रहने वाला प्रसेव किसी व्याइग करें किसी बहुत अब्र नहीं कोई ब्याइग संज़ें 12. कार्य के अधार पर भेदवाव नहीं। है ये सबी एक्तिंगों प्रोस्षाहित करते हैं कि अनको डूसतो करन्य को प्रस्तूर कर पेंगे एक दूस्ट herd मन की भावना को जानने का प्रयास करेंगे और अपने मन में जो भी बात है जो भी भावनां जो भी वीचार है उन्को डूस्ट विदाले में रखी जाती है कि बच्चों की जो बोलने की जो चमता है बोलने की जो गती है बोलने का जो तरीका है उसको उजागर केदा सके उसमें बोलने की जो चमता को नए जो गुण विक्सित किया जा सके जिसके जो बाद विदाले में जो बाद विवाद प्रतियोगिता होती है वाफन प्रतियोगिता होती है वो रखी जाती है तक एक बच्चा है वो आगे मंच पे आके अपने विचारों को सपस्ट रूप से क क्या है प्रस्तुत कर पाए अपने मन की भावनां को परगट कर पाए बालती है अपने विचार प्रस्तुत करना क्या सही है या गलत है व्यक्ति जो अपने विचार प्रस्तुत करता है अपनी भावनां को जागर करता है क्या उसके जो विचार प्रस्तुत किये गए हैं क्या तो सही है यह गलत है तो यह विचार तो उसके प्रस्तुत करने के बाद में उसके बोलने के तरीके पे उसने विचार प्रस्तुत किया है उस पे निरवर करता है बाद आती है चातर यह नहीं जानते कि यह विचार कितने उप्युक्त है बच्चे हैं जो बालक है जो उपने व पर सुद्की है जो भावने उने व्यक्त की है क्या वो अनुचित है या गलत है उनका होने क्या है एक प्रकार से सही तरीके से भैद भाव है उनको मालू में नहीं होता बारती है बचाओ के लिए तरक सिद्धान्त का सयोग पर्म ग्रूप से क्या है कि हमारे उपर कोई मान लो कि आरोप लग रहा है प्रत्य आरोप लग रहा है या हमारे उपर कोई टीपने की जा रही है हमारे उपर कोई समाद किया जा रहा है तो हमें जब तक तरक सील नहीं होंगे यानि बातों को सोचने समझने लाइक नहीं हो जाएंगे बातों का वापस प्रति उतर देना नहीं सीख जाएंगे तब तक इन समेश्यों का क्या समादाने नहीं हो पाएगा इफले हमें क्या है तरक सी लोना, व्यचारुफी लोना भी हावश्यक दगका कि किसी की बात का, किसी की सावाद का सही जवाब, सही उत्तरक दे पाएंग, बारती है, तरक वित्रक के लिए जानकरी होना हावश्यक, हम किसी मुद्ध पर हम किशी विश्य पर बाचित कब कर पाएंगे जब हमें उस मुद्दे का हमें उस विश्य का ज्यान होगा ज्यान के अभव में क्या है कि हम तरक वितरक नहीं कर पाएंगे क्यों जितने हमारे पास जानकरी होगी, जानकरी या धरपर हम किसे के साथ वादिवाद कर पाते हैं, इसे के साथ वितरक वितरक कर सकते हैं, तो इसलिए हमें क्या है कि हर छेतर के बारे में जानकरी होने आउशक है, हर विश्य के बारे में जानकरी होने आउशक है, जिए वो प्रतेग व्यक्ति के जीवन में महत्वपण होते हैं और सभी के जीवन में इनका महत्वपण योगदान रहता है विकास में और उनके उजल भुष्य के लिए राजनतिक सिदान्त है वो बहुत ही उप्योगी और लाब दाइसिदे होते हैं